आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Which of the following acts as a check on RAAS? यहाँ पे बोला गया है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऐसा है जो कि RAAS को चेक करता है यानी रोकता है या फिर कंट्रोल करता है। तो बेसिकली RAAS का फुल फॉर्म क्या है? तो ये एक सिस्टम है जिसको हम लोग रेनिन, एंजियोटेंसिन और क्या होता है नेक्स्ट आर जो है वो एल्डोस्टेरॉन को रिप्रेजेंट करता है और लास्ट वाला है सिस्टम, यानी पूरा जो इनका फॉर्मूला है या फिर नाम है वो है रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरॉन सिस्टम। और ये एक ऐसा सिस्टम है जिसके हिसाब से हमारा बॉडी का सॉल्ट लेवल जो है वो मेंटेन होता है। तो चलिए देखते हैं कि ये कैसे होता है। तो पहले जब बॉडी का बीपी यानी ब्लड प्रेशर ड्रॉप कर जाता है तो किडनी में साथ साथ ये इंफॉर्मेशन जो है वो ट्रैवल हो जाता है। और जैसे ही किडनी में ये इंफॉर्मेशन जाता है, किडनी जो है वो रेनिन को सिक्रीट करता है, जो कि कहाँ जाके एक्ट करता है, तो ये जाता है दूसरे एक हार्मोन के पास जो कि लिवर से सिक्रीट होता है, और ये इस हार्मोन का नाम क्या होता है, एंजियोटेंसिनोजेन। और जैसे ये रेनिन और एंजियोटेंसिनोजेन मिल जाते हैं तो ये दूसरे वाले फॉर्म को एक्टिवेट करते हैं जिसका नाम होता है एंजियोटेंसिन वन। अब एंजियोटेंसिन वन जो है ये एक्टिवेट होने के बाद दूसरा हार्मोन जिसको लंग्स से निकाला जाता है या फिर सिक्रीट किया जाता है और उसका नाम होता है एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम, जो कि ACE होता है। ये एंजियोटेंसिन वन को एंजियोटेंसिन टू में कन्वर्ट कर देता है। और फिर क्या होता है कि ये एंजियोटेंसिन टू जाके एक्ट करता है एड्रीनल ग्लैंड पे, जहां से एल्डोस्टेरॉन दूसरा हार्मोन जो है वो सिक्रीट होता है। और ये बेसिकली जो एल्डोस्टेरॉन सिक्रीट होते हैं ये क्या करते हैं, तो ये हमारे डायरेक्ट एक्ट करते हैं किडनी पे। और किडनी में एक्ट करने के बाद ये क्या करते हैं, ये स्टिमुलेट करते हैं किडनी में, ताकि बॉडी में ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्ट और वाटर जो है वो रीअब्जॉर्ब होने लगे। जैसे ही ज़्यादा से ज़्यादा वाटर जो है वो बॉडी में रीअब्जॉर्ब होगा, वैसे ही क्या होगा कि दूसरा एक एक्टिविटी होगा जो कि किडनी से जाता है और एंजियोटेंसिन और किडनी मिला के दूसरे फैक्टर जो कि ब्लड वेसल्स या फिर हार्ट में रहते हैं हम लोग कह सकते हैं, और वो फैक्टर होता है ANF, जिसको हम लोग एट्रियल नेट्यूरेटिव फैक्टर के नाम से जानते हैं। और ये रिलीज होता है हार्ट से, जो कि क्या करता है, ब्लड वेसल्स को नैरो कर देता है, जिसकी वजह से ब्लड का जो फ्लो होता है वो बहुत ज्यादा फास्ट होने लगता है। और जैसे ही ब्लड फ्लो फास्ट हो जाता है हार्ट के वेसल्स में से, वैसे ही बीपी जो है वो रेज हो जाता है। इसलिए जो मेन कंट्रोल करता है इस पूरे सिस्टम को वो है हमारा ANF, जो कि फाइनल टच देता है। और यही ANF का अगर फुल फॉर्म देखें तो ये होता है एट्रियल नेट यूरेटिक फैक्टर। और ये कहाँ से रिलीज होते हैं? तो ये बेसिकली हार्ट के आर्टरिया से रिलीज होते हैं। तो इसीलिए जो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन वो हो जाएगा हमारा फर्स्ट ऑप्शन जो कि ए एन एफ है। और बाकी अगर देखें तो एल्डोस्टेरॉन का काम होता है ये जाके ए एन एफ को या फिर किडनी को सिग्नल भेजते हैं। वहीं ए सी ई एक एक्टिवेटिंग एंजाइम है जो कि एंजियोटेंसिन वन से एंजियोटेंसिन टू को फॉर्म करते हैं। रेनिन जो है ये किडनी से फॉर्म होता है और ये फर्स्ट स्टेप को कंट्रोल करते हैं। इसीलिए जो हमारा करेक्ट ऑप्शन है वो हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन और उसी को हम लोग टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।